एनयूसी में आपका स्वागत है दोस्तों। इजराइल के जालिम फौज हमास का तो कुछ उखाड़ नहीं पाए तो खुन्नस में आकर गाजा के आम लोगों को उठा कर ले जाते हैं और पिटते हैं। ये दुनिया को दिखाने वाला फेक पावरफुल फौज है। संयुक्त राष्ट्र का कहना है कि इजरायली फोर्सेस द्वारा हिरासत में लिए गए फिलिस्तीनियों को अपमानित किया गया, पीटा गया। संयुक्त राष्ट्र के एक मानवाधिकार अधिकारी ने गाजा पट्टी में इजरायली सुरक्षा बलों द्वारा फिलिस्तीनी बंधकों के साथ दुर्व्यवहार को समाप्त करने का आह्वान किया है, जिन्हें अज्ञात स्थानों पर कई हफ्तों तक कैद और शारीरिक दुर्व्यवहार का सामना करना पड़ा था। अजीत स्निफ्ट ने गाजा की अपनी यात्रा के दौरान शुक्रवार को एक रिपोर्ट में कहा, जहां उन्होंने रिहा किए गए कुछ बंधकों से मुलाकात की। फिलिस्तीनी पुरुषों को इजरायली बलों ने 30 से 55 दिनों तक हिरासत में रखा। उन्होंने कहा, ऐसी खबरें हैं कि पुरुषों को बाद में छोड़ दिया गया, लेकिन केवल इस ठंड के मौसम में पर्याप्त कपड़ों के बिना डायपर में। उन्होंने कहा, ये स्पष्ट नहीं है कि उन्हें डायपर पहनने के लिए क्यों कहा गया था, लेकिन वे स्पष्ट रूप से सदमे में दिख रहे थे और जब मैं उनसे मिला तो मैं भी हिल गया। युद्ध शुरू होने के बाद से इजरायली सेना द्वारा साझा किए गए कई वीडियो में सैकड़ों फिलिस्तीनी पुरुषों को अपने अंडरवियर उतारकर ठंड में बाहर बैठे हुए, कभी-कभी आंखों पर पट्टी बांधे हुए दिखाया गया है। कुछ वीडियो में महिलाएं और बच्चे भी नजर आए। वीडियो गाजा के अंदर लिए गए थे, जिनमें बेत लाहिया, शुजाया और जबालिया शामिल थे। ह्यूमन राइट्स मॉनिटर के अनुसार कई मुक्त कैदियों ने कहा कि खुद को कोसने और फिलिस्तीनी लोगों को और राजनीतिक हस्तियों को अपमानित गाली गलौज करने के बाद उन्हें ट्रकों में खुली हवा वाली हिरासत के बाद दूसरी अनजान जगह पर ले जाया गया, जहां उन्हें पिटाई और अन्य प्रकार के दुर्व्यवहार का सामना करना पड़ा। उन्होंने जोर देकर कहा, इजरायल को ये सुनिश्चित करने के लिए तत्काल कदम उठाने चाहिए कि गिरफ्तार या हिरासत में लिए गए सभी लोगों के साथ अंतर्राष्ट्रीय मानवाधिकार और अंतर्राष्ट्रीय मानवीय कानून क्राइटेरिया और स्टैंडर्ड्स के अनुरूप व्यवहार किया जाए, विशेष रूप से उनके उचित प्रोसेस अधिकारों के लिए पूर्ण सम्मान के साथ। तो ये है इजराइल के डायपर वाली फोर्स की करतूत।